दोस्तों, उत्तर प्रदेश होमगार्ड्स के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। मानदेय में बम्पर बढ़ोतरी हो गई है। भाई, अप्रैल में जो आपका मानदेय मिलेगा वो इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये तक मिलेगा। दोस्तों, क्या है ये गुड न्यूज़, क्या है ये पूरी अपडेट, आपको पूरा बारीकी से समझाऊंगा, कैलकुलेशन भी आपको करके दिखाऊंगा। तो वीडियो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक पूरा वीडियो देखिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर करना। चैनल पर नए हैं और चाहते हैं कि भाई इस तरह की हर लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट कर लेना, ताकि इस तरह की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। और नीचे कमेंट बॉक्स में आके ज़रूर लिखिएगा अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम, आगे लिखिए UP home guard news today, जिससे कि दोस्तों आगे मुझे इस तरह की अपडेट देने में मदद मिलेगी। दोस्तों, जो भी आदेश की कॉपी न्यूज़पेपर कटिंग मैं आपको वीडियो में दिखाता हूं वो मैं अपने फेसबुक पेज पर अपलोड कर देता हूं। फेसबुक पेज का लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जाकर फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग चलते हैं सीधे एक शासनादेश की तरफ। पहले शासनादेश दिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको कैलकुलेशन करके भी दिखाऊंगा पूरा। ठीक है दोस्तों, एक शासनादेश जो है उत्तर प्रदेश शासन की तरफ से रिलीज़ किया गया, इसके जो प्रेषक हैं वो दीपक कुमार, अपर मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन है। ठीक है, ये शासनादेश जो है वो समस्त विभाग अध्यक्षों को भेजा गया, प्रमुख कार्यालय अध्यक्ष सभी को भेजा गया है। ठीक है, वित्त अधिकारी, कुल सचिव, समस्त राज्य विश्वविद्यालय, शिक्षा निदेशक, उच्च शिक्षा, ये सभी को भेजा गया। निदेशक हैं, इसके अलावा स्थानीय निकाय के निदेशक हैं, समस्त अध्यक्ष हैं, जिला पंचायत हैं और निदेशक पंचायती राज विभाग, सभी को भेजा गया है। ठीक है, अब मामला क्या है, देखिए यहाँ पर ये जो है वित्त वेतन अनु, आयोग अनुभाग एक के द्वारा बारह मार्च को रिलीज़ किया गया था। ठीक है, ये जो है राज्य कर्मचारियों और सहायता प्राप्त शिक्षण एवं प्राविधिक शिक्षण संस्थाओं, शहरी स्थायी निकायों के नियमित एवं पूर्णकालिक कर्मचारी, कार्य प्रभारित कर्मचारियों तथा यूजीसी वेतनमान में कार्यरत पदधारकों को महंगाई भत्ते का दिनांक 1 जनवरी 2024 से बढ़ी हुई दर पर भुगतान करने के संबंध में जारी किया गया है। यानी कि जनवरी 2024 से आपका डीए जो है बढ़ गया है। ठीक है, आपको पता है कि भाई उत्तर प्रदेश राज्य कर्मचारियों को जितना डीए मिलता है, ठीक उतना ही डीए जो है हमारे उत्तर प्रदेश के होमगार्ड जवानों को भी मिलता है। सेम यही वाला शासनादेश आपके ऊपर भी लागू होता है। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर इन्होंने लिख रखा है, महोदय उपयुक्त विषय पर मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि केंद्र सरकार द्वारा लिए गए निर्णय अनुसार केंद्रीय सरकारी कर्मचारियों को उपयुक्त क्रम संख्या पर दे रखा उल्लेखित भारत सरकार वित्त मंत्रालय द्वारा जो है निम्नानुसार संशोधित दरों पर महंगाई भत्ते की स्वीकृति के आदेश जारी किए गए हैं। अब देखिए, स्वीकृति जो है एक जनवरी 2024 से दी गई है 50 प्रतिशत डीए की, ठीक है। अभी तक जो डीए आपको मिल रहा है वो मिल रहा है छियालीस प्रतिशत, ठीक। इसमें चार प्रतिशत की बढ़ोतरी कर दी गई है। कुल मिलाकर आपका जो जो डीए है वो अब हो गया है पचास प्रतिशत, ठीक। तो पचास प्रतिशत डी के हिसाब से आपका मानदेय बनेगा और कब से बनेगा, ये एक जनवरी 2024 से बनेगा, ठीक। लेकिन नगद वाली बात जो है वो इसमें इन्होंने कह दी है कि भाई नगद कब से दिया जाएगा। देखिए ये तीसरा पॉइंट देखिए, ठीक है, तीसरा पॉइंट इन्होंने दे रखा है। इस आदेश द्वारा दिनांक 1 मार्च 2024 से देय धनराशि का भुगतान मार्च माह के नियमित वेतन के साथ नकद किया जाएगा। तो मार्च माह का जो वेतन बनता है, आप लोगों का मानदेय बनता है मार्च महीने का, तो मार्च महीने के मानदेय में लग कर आपको अप्रैल में जो मानदेय मिलेगा उस मानदेय में आपका जो डीए होगा वो 50 प्रतिशत होगा, ठीक, इस आदेश के अनुसार, ठीक। अभी जो है अलग अलग विभागों में इस तरीके के आदेश जारी किए जा चुके हैं। आपके यहाँ का भी आदेश हो सकता है जारी हो गया हो, नहीं हुआ होगा तो एक दो दिन में जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि ये जो है शासनादेश है, सभी विभागों के अध्यक्षों को भेज दिया गया है, ठीक। अब ये समझ लीजिए। अब बात आती है दोस्तों कि आपकी सैलरी कितनी बढ़ेगी और आपको कितने टाइम का जो है, कितने पीरियड का आपको एरियर मिलेगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, आपको पूरी कैलकुलेशन समझा देता हूँ। कैलकुलेशन यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं समझा देता हूँ, समझिए कैलकुलेशन के लिए अच्छे से, ठीक है, बहुत ज़रूरी है अच्छे से समझना। तो यहाँ पर देखिए, समझने वाली बात यह है कि भाई अभी तक आपका जो मूल वेतन है, मूल वेतन जो है, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत आसान तरीके से समझा दूंगा। आपका जो मूल वेतन है वो कितना है, छः सौ रुपये, ठीक। पहले पुराना वाला बात करते हैं जो अभी मिल रहा है आपको, ठीक है, पुराना वाला वो मिल रहा है आपको डीए छियालीस प्रतिशत। कितना मिल रहा है, छियालीस प्रतिशत, ठीक। इस हिसाब से छियालीस प्रतिशत के हिसाब से आपका डीए जो है अभी जो मिल रहा था आपको वो दो सौ छिहत्तर रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मिल रहा था, यानी कि आपको आठ सौ छिहत्तर रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मिल रहे थे, ठीक। अगर तीस दिन का माने तो तीस दिन की सैलरी आपकी मिलती थी आपको छब्बीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, ठीक। ये तो अब तक की बात थी, अभी तक की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक। लेकिन अब जो है बढ़ोतरी के बाद आपका मूल वेतन तो वही रहा, ठीक है, मूल वेतन अब वही रहा, ठीक है। बढ़ोतरी के बाद अब यानी कि अब जो आदेश आ गया है उसके अनुसार आपका मूल वेतन छः सौ रुपये रहा, लेकिन जो डीए है वो बढ़कर कितना हो गया है अब, डीए हो गया अब आपका बढ़कर सीधे पचास प्रतिशत, ठीक। पचास प्रतिशत डीए के बाद आपका जो डीए बनता है एक दिन का वो बनता है 600 का पचास प्रतिशत निकालिए 300 आएगा, ठीक। उसके हिसाब से आपकी जो सैलरी बन जाती है, मानदेय बन जाता है, वो नौ सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से बनता है। तीस दिन का अगर आप निकालेंगे तो तीस दिन के हिसाब से नौ तिया सत्ताईस हज़ार रुपये आपके हाथ में पहुंचेंगे, ठीक है। ये तो दोस्तों बात हो गई हमारे एक जवान की जो साधारण ड्यूटी कर रहा है, ठीक है। छब्बीस हज़ार दो सौ अस्सी से सीधे पहुंच गई सत्ताईस हज़ार रुपये, सत्ताईस हज़ार रुपये हो गई बढ़ोतरी, यानी कि सत्ताईस हज़ार रुपये आपका नया वेतन मिल गया, यानी कि चौबीस रुपये प्रतिदिन की आपकी जो है वो बन गया है डीए। चौबीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से आपका डीए बढ़ गया है चौबीस रुपये प्रतिदिन के हिसाब से, ठीक है। ये तो दोस्तों हो गई पुरानी सैलरी से, अब आपकी सैलरी जो है इतनी हो जाएगी, ठीक। अब बात कर लेते हैं कि भाई ये इकतीस हज़ार पाँच सौ कैसे होगी। ये दोस्तों बात होगी डायल एक सौ बारह वालों की, ठीक है। डायल एक सौ बारह पे जो हमारे जवान लगे हैं, हमारे जो होमगार्ड जवान हैं, उनको सैलरी छः सौ रुपये मूल वेतन, ठीक है, और तीन सौ रुपये क्या डीए और डेढ़ सौ रुपये क्या एक्स्ट्रा जो मिलते हैं डायल एक सौ बारह पे। कुल मिलाकर कितना हो जाता है ये आपका एक हज़ार पचास रुपये, ठीक। अगर तीस दिन का है आपका मंथ लगाते हैं तो आपके बैठते हैं इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी हमारे होमगार्ड जवान के खाते में पहुंचेगी जो डायल एक सौ बारह पे काम कर रहे हैं, ठीक। अब दोस्तों बात कर लेते हैं एरियर की। एरियर कितना बनेगा, एरियर की बात कर लेते हैं, एरियर कितना बनने वाला है, ठीक है। एरियर देखिए आपका जो बढ़ोतरी है, आपकी जो बढ़ोतरी है वो एक जनवरी 2024 से लागू हुई है, ठीक है। ये बढ़ोतरी एक जनवरी 2024 से लागू हुई है, तो जनवरी का जो दिन है वो 31 दिन है, ठीक है। और फरवरी की जो दिन है वो कितने हैं आपके, उनतीस दिन की फरवरी थी। कुल मिलाकर कितने दिन हो गए यहाँ पर, साठ दिन। साठ दिन का एरियर आपको मिलेगा जनवरी और फरवरी का। मार्च का तो आपका लगकर मिला पचास प्रतिशत, ठीक है। तो साठ दिन का एरियर जो है वो आपको प्रतिदिन जो एरियर में बढ़ोतरी हुई है, डीए में बढ़ोतरी हुई है, वो हुई है चौबीस रुपये, ठीक है। तो उस हिसाब से आपका यहाँ पर बैठ जाता है आपका सीधे चौदह सौ चालीस रुपये एरिया, ठीक है। ये आपका एरिया दो महीने का आपको मिलेगा नगद, और जल्दी ही मिलेगा चौदह सौ चालीस रुपये, ठीक है। तो इस तरीके से अब आपकी जो सैलरी है वो सीधे सत्ताईस हज़ार पहुंच गई है। जो जनरल ड्यूटी करते हैं हमारे जवान, उनकी जो सैलरी है वो सत्ताईस हज़ार रुपये पहुंच गई है। और जो डायल एक सौ बारह पे हमारे जवान ड्यूटी करते हैं उनकी सैलरी सीधे पहुंच गई है दोस्तों इकतीस हज़ार पाँच सौ रुपये।
और एरिया जो दोस्तों मिलेगा वो मिलेगा चौदह सौ चालीस रुपये। ठीक है, तो मैंने पूरी कैलकुलेशन समझा दी। इसके बाद भी कोई कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आकर लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को दबा लें ताकि फ्यूचर में हमारा हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए, फिर मुलाकात होगी। Thank you.